Henry, oh my fuck! The cavalry.
तो दोस्तों, हमारी most awaited movie Deadpool and Wolverine आखिर रिलीज ही हो गई है और आज मैं लेकर आया हूं इसी का एक्सप्लेन। तो मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि deadpool केबल की टाइम ट्रेवलिंग वॉच लेकर wolverine की कब्र के पास पहुंचता है और वो उसको खोदने लगता है और उसे मिलता है wolverine का कंकाल। तो वो उसके साथ बात करने लगता है। तभी वहां पर आ जाते हैं टीवीए के एजेंट और वो वहां पर deadpool को टाइम में छेड़खानी करने के लिए पकड़ने आते हैं, लेकिन deadpool उन सबको पेल कर वहां से निकल जाता है। और फिर वो पहुंचता है marvel के मेन यूनिवर्स में, जहां वो हैप्पी होगन के पास जाता है और कहता है कि प्लीज मुझे भी एवेंजर्स में शामिल कर लो। लेकिन हैप्पी होगन उसको समझ जाता है कि वो एक नंबर का बकचोद है और उसके बाद हैप्पी deadpool को ज्ञान चोद के वहां से भगा देता है। उसके बाद deadpool अपने यूनिवर्स में वापस आ जाता है और एक कार सेलिंग कंपनी में सेल्समैन बनके काम करने लगता है। आगे हम देखते हैं कि आज deadpool का बर्थडे होता है तो वो अपने घर में पार्टी देता है, जहां पर उसके पुराने दोस्त और उसकी गर्लफ्रेंड भी आई होती है। और फिर हमें पता चलता है कि deadpool और उसकी गर्लफ्रेंड का ब्रेकअप हो चुका है। तभी वहां पर फिर से टीवीए के एजेंट आ जाते हैं और वो इस बार deadpool को पकड़ के टीवीए में ले जाते हैं। वहां पर मिस्टर पैराडॉक्स deadpool को बताता है कि सुनो मुन्ना, ई है टीवीए और यहाँ तुम्हारी बकचोदी नहीं चलेगी, लेकिन हमने तुमको यहाँ पर एक काम से बुलाया है क्योंकि हम तुमको दोबारा से सुपर हीरो बनाना चाहते हैं, तुम्हें MCU को बचाने का मौका देना चाहते हैं। ये बात सुन के deadpool तो खुश हो जाता है, लेकिन उसे पता चलता है कि इस प्रोसेस में उसकी खुद की दुनिया भी खत्म हो जाएगी। पैराडॉक्स deadpool को बताता है कि सुनो मुन्ना, तुम्हारी दुनिया का जो एंकर हीरो है वो मर चुका है, इस वजह से तुम्हारी दुनिया भी खत्म होने वाली है और तुम्हारी दुनिया का जो एंकर हीरो था वो था wolverine. पैराडॉक्स के इतना कहते ही deadpool की झांट सुलग जाती है और वो उसका टेम्पेड लेके वहां से भाग जाता है और वो हर यूनिवर्स में जाकर wolverine को ढूंढता है, जहां पर अलग-अलग प्रकार के उसको wolverine भी मिलते हैं और जिसमें सबसे मस्त होता है henrycavil का wolverine. लेकिन वो भी deadpool को पेल के वहां से भगा देता है। लेकिन आखिरकार उसे एक wolverine मिल ही जाता है और वो उसको लेके टीवीए में भी आता है, जिसको देखने के बाद पैराडॉक्स बोलता है, मुन्ना ये wolverine का सबसे झाटू वेरिएंट है, ये साला अपनी ही दुनिया खुद बर्बाद कर दिया था, तेरी क्या बचाएगा। और इतना कहने के बाद वो दोनों को प्रून करके वॉइड में भेज देता है। और वॉइड में पहुंचने के बाद deadpool और wolverine एक दूसरे को ही पेलने लगते हैं, लेकिन दोनों में से कोई मरता तो है नहीं। फिर deadpool wolverine से कहता है, देख भाई, अगर हम दोनों साथ मिलके काम करें तो दोनों की दुनिया बच सकती है। अभी हम देखते हैं कि वहां पे एंट्री होती है कैप्टन अमेरिका की और कुछ ही देर में वहां पर मैडमैक्स वाली गाड़ी में वॉइड के गुंडे सवार होकर वहां पर पहुंच जाते हैं और हमें पता चलता है कि जिसको हम इतनी देर से कैप्टन अमेरिका समझ रहे थे वो तो जॉनी स्टॉर्म निकला।
तभी सेबर टूथ wolverine पे अटैक करता है और wolverine सेबर टूथ को एक झटके में ही मार देता है। लेकिन फिर भी वॉइड के वो गुंडे wolverine, जॉनी स्टॉर्म और deadpool को पकड़ लेते हैं और वो उसको पकड़ के कैसेंड्रा नोवा के पास ले जाते हैं, जो कि चार्ल्स जेवियर की एक जुड़वा बहन होती है। और वहां पर deadpool फिर से अपनी बकचोदी चालू कर देता है। वो कैसेंड्रा से बोलता है कि जॉनी ने तुझको बहुत गंदी गंदी गालियां दी हैं और तुझे मारने के बाद तेरे मुंह में अपना डाल के चुसवा देगा। इतना कहते ही कैसेंड्रा जॉनी की खाल खींचकर उसको वहीं पर मार देती है। ये देखने के बाद wolverine को आ जाता है गुस्सा और वो बोलता है, अबे साले तेरी बकचोदी में बेचारा जॉनी मुफ्त में मारा गया। इतना ड्रामा देखने के बाद कैसेंड्रा दोनों को टॉर्चर करने लगती है और जैसे ही वो उनका काम तमाम करने वाली होती है वो दोनों वहां से पेल भागते हैं। आगे हम देखते हैं कि deadpool और wolverine वहां से भागकर एक बार में पहुंचते हैं और वहां बैठ के दोनों दारू पीते हैं और डिस्कस करते हैं कि यहाँ से आखिर निकले कैसे। और तभी वहां पे उन्हें एक और deadpool मिलता है जिसका नाम होता है समुराई deadpool और उसके साथ एक सड़ियल सा कुत्ता भी होता है। समुराई deadpool उन दोनों को बताता है कि यहाँ से निकलने के लिए उन्हें ये होंडा सिविक गाड़ी यूज करनी पड़ेगी और मजबूरी में वो दोनों उस गाड़ी को लेकर वहां से निकलते हैं। रास्ते में वो दोनों गाड़ी को भी गरियाते हैं और रास्ते में भी दोनों का रंडी रोना चालू रहता है। तभी wolverine कहता है कि साले तुम एक नंबर के बकचोद हो, धोबी के कुत्ते हो, ना घर के ना घाट के, दिन भर बस बक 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 लगे रहते हो और तेरे इसी चुतियापे से तंग आकर तेरी आइटम ने भी तुझको छोड़ दिया। इतना सुनने के बाद deadpool की भी झांट सुलग जाती है और वो कहता है कि मादर चोद अब तो होगा युद्ध। और फिर deadpool और wolverine दोनों कार के अंदर ही लड़ते रहते हैं। अब दोनों के अंदर होता है हीलिंग फैक्टर, तो ना दोनों को मरना है ना कुछ करना है, बस कटा जूझ लगाए रहते हैं और लड़ते लड़ते थक जाते हैं और कार में ही सो जाते हैं। और तभी थोड़ी देर बाद कोई वहां पर आता है और उन दोनों को कार के साथ ही उठाकर वहां से ले जाता है। और हम देखते हैं ये कोई और नहीं बल्कि ब्लेड, इलेक्ट्रा, गैम्बिट और पिछले मूवी में wolverine की ही अपनी बेटी x23 होती है। deadpool उनसे कहता है कि देखो भाई लोग, मुझे नहीं पता तुम लोग यहाँ कैसे फंसे, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि मेरी दुनिया की लंका लगने वाली है और मुझे यहाँ से निकलना ही पड़ेगा और तुम लोग भी मेरे साथ चलो और यहाँ से निकलो। फिर वो सभी डिसाइड करते हैं कि वो कैसेंड्रा नोवा पे अटैक करेंगे और यहाँ से पेल भागेंगे। जिसके बाद वो सभी मिलके कैसेंड्रा के अड्डे पे हमला करते हैं और एक एक करके सबको पेलना चालू करते हैं। और तभी deadpool और wolverine कैसेंड्रा के पास पहुंचते हैं, लेकिन कैसेंड्रा होती है उन दोनों से ज़्यादा पावरफुल और वो उन दोनों को ओवर पावर कर देती है और wolverine को उसके फ्लैशबैक्स दिखाने लगती है तभी पीछे से deadpool आता है और वो जगरनॉट का हेलमेट कसेंड्रा के ऊपर डाल देता है और फिर उसको जैसे ही वो मारने वाला होता है तभी wolverine कहता है कि इसको छोड़ दो, ये मेरे दोस्त चार्ल्स की बहन है और मुझे पता है कि ये भी अंदर से उतनी ही अच्छी है। फिर deadpool कसेंड्रा को छोड़ देता है और कसेंड्रा फिर से ठीक हो जाती है और इसी खुशी में वो उन दोनों को वॉइड से बाहर जाने का रास्ता दिखा देती है। deadpool और wolverine तो वहां से निकल जाते हैं, लेकिन कसेंड्रा होती है एक नंबर की धोखेबाज, वो भी वहां से निकल के deadpool की दुनिया में जाती है और पैराडॉक्स के दिमाग में हाथ डाल के पता कर लेती है कि उसका प्लान क्या है और वो पैराडॉक्स को लेकर उसी मशीन के पास चली जाती है जो सबसे ज़्यादा पावरफुल है और deadpool और wolverine को लड़ने के लिए पूरी deadpool की आर्मी के सामने छोड़ देती है। फिर हम देखते हैं कि एक से एक deadpool के वेरिएंट आते हैं और वो सभी दोनों पर अटैक करने लगते हैं, लेकिन deadpool और wolverine तो सबके बाप होते हैं, वो उन सभी deadpool के वेरिएंट को मारना चालू करते हैं और ऐसा काटमार मचाते हैं, पूरा खूनम खून लालम लाल हो जाता है। और सभी deadpool के वेरिएंट को मारने के बाद जब दोनों बस के बाहर से एंट्री करते हैं तो भैया देखने वाला सीन होता है। लेकिन तभी सारे के सारे deadpool दोबारा से रीजनरेट होकर उनके सामने लड़ने के लिए आ जाते हैं। तभी पीछे से पीटर आ जाता है और पीटर को देखते ही सभी deadpool उससे अट्रैक्ट हो जाते हैं और वो दोनों लड़ना बंद कर देते हैं। आगे हम देखते हैं कि कसेंड्रा उस टाइम पोर्टल मशीन पे अपना कंट्रोल बना रही थी, तभी deadpool और wolverine पैराडॉक्स से पता कर लेते हैं कि इस मशीन को कैसे रोकना है और पैराडॉक्स बताता है कि जो भी इस मशीन को रोकेगा वो मारा जाएगा। जिसके बाद deadpool wolverine को चूतिया बनाकर उस मशीन के पास चला जाता है और wolverine बेचारा पीछे रह जाता है। तभी deadpool उस मशीन के वायर को खींचकर शॉर्ट सर्किट करने लगता है और पीछे से हम देखते हैं तभी wolverine भी वहां पर पहुंच जाता है। वो deadpool का हाथ पकड़ता है और उस शॉर्ट सर्किट को करने में कामयाब हो जाता है, जिसके साथ कैसेंड्रा नोवा की भी मौत हो जाती है। आगे हम देखते हैं कि हंटर बी फिफ्टी वहां पर पहुंच जाती है और वो deadpool और wolverine को उनके कामों के लिए thanks बोलती है और साथ ही साथ वो wolverine को इस यूनिवर्स में रहने की इजाज़त भी दे देती है। और अब deadpool का यूनिवर्स भी बच जाता है और साथ ही साथ वो wolverine की बेटी को भी इसी यूनिवर्स में ले आती है और अब सभी एक साथ मिलकर deadpool के साथ ही रहते हैं। और इसी के साथ deadpool और wolverine मूवी भी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करिए। Thank you so much.